नमस्कार दोस्तों, Shakti Knowledge Point के यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग future indefinite tense में negative sentence का passive voice बनाना सीखेंगे। इसके पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने अफर्मेटिव सेंटेंस का passive voice बनाना सीखा हुआ था। तो इस वीडियो में सबसे पहले एक मिनट में हम रूल देख लेते हैं, जिससे आप इन सेंटेंसेस को ट्रांसलेट करना passive voice में आसान हो जाए। तो चलिए वीडियो हम शुरू करते हैं। एक्टिव वॉइस की अगर हम पहले बात करें तो जैसा कि आपको मैंने पहले भी बताया हुआ है कि एक्टिव वॉइस क्या होता है, टेंस होता है। तो future indefinite tense में अगर हम बात करें कि टेंस में हेल्पिंग वर्ब क्या लगती है, तो क्या लगती है, शैल और विल, ठीक है। और अगर हम negative बनाएंगे तो आपको पता है negative में नॉट लगता है। तो सिंपल सा रूल क्या होगा कि सब्जेक्ट के बाद आपको शैल विल लगाएंगे, नॉट लगा दीजिए, मेन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म बाद में ऑब्जेक्ट लगा दीजिए। बट अगर हम बात करते हैं passive voice में, तो passive voice में आपको पता है कि हेल्पिंग वर्ब क्या यूज होती है, शैल बी या will be, ठीक है। तो यहाँ पे आप जब इसका negative बनाएंगे तो क्या करेंगे, शैल बी या will be लगाएंगे। लेकिन मैंने आपको पहले भी एक चीज़ बताई हुई थी कि जब भी आपकी हेल्पिंग वर्ब दो पार्ट में होती है तो जब हम नॉट लगाते हैं तो दोनों पार्ट के बीच में लगाते हैं, ठीक है। देखिए मैं यहाँ पे नॉट लिखा है और नेवर दोनों लिखा है, यहाँ भी नॉट और नेवर दोनों होगा। मतलब ये कब कैसे यूज होता है इनको सेंटेंस के माध्यम से मैं आपको बता दूंगा। तो चलिए अब इन सेंटेंसेस को हम बनाते हैं। लेकिन इन सेंटेंस को बनाने के पहले अगर तक अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को भी लाइक कर लीजिएगा। अगर आपको वीडियो बाद में पसंद नहीं आता तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन प्लीज़ पहले लाइक कर लीजिए, ठीक है। चलिए अब इन सेंटेंसेस को बनाते हैं। पहला सेंटेंस क्या लिखा हुआ है कि I shall never hurt you, मैं तुम्हें कभी चोट नहीं पहुंचाऊंगा या तो मैं आपको कभी दुखी नहीं करूंगा, ठीक है। मत दोनों होता है, है ना, हर्ट यानी होता है या तो दुख पहुंचाना या तो कह सकते हो चोट पहुंचाना, ठीक है। चलिए इसका अगर हम passive voice बनाएंगे तो passive voice बनाने में आपको एक ही चीज़ का ध्यान रखना है कि सबसे पहले देखिए passive voice में क्या यूज होता है, ऑब्जेक्ट यूज होता है। इस वजह से हम इस सेंटेंस में देखेंगे कि ऑब्जेक्ट क्या है। देखिए यहाँ पे यू, यू क्या है, ऑब्जेक्ट है। इस वजह से जो भी हेल्पिंग वर्ब यूज होती है ना, यू के अकॉर्डिंग ही होगी। तो यहाँ पे यू सबसे पहले हम लिख देंगे और यू के साथ देखिए मैंने आपको पहले ही बताया है कि आई और वी के साथ शैल का यूज करते हैं और बाकी जो भी सब्जेक्ट बचते हैं उनके साथ आपको विल का यूज करना है, ठीक है। लेकिन देखिए मॉडर्न इंग्लिश में अब शैल का यूज बंद हो गया है, तो अगर आप सिर्फ will be का यूज करेंगे तब भी आपका सेंटेंस सही माना जाएगा, ठीक है। चलिए तो यू के साथ हम will be लगाते हैं हेल्पिंग वर्ब। लेकिन देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है नेवर, मैंने क्या बताया, या तो नॉट लिखा होगा या तो नेवर। आप कैसे आप जानेंगे कि नेवर लगाना है कि नॉट लगाना है? देखिए जब भी आपके सेंटेंस में कभी नहीं आए, ठीक है, तब आपके सेंटेंस में नेवर आएगा। लेकिन अगर नॉट लिख आता है इसका मतलब होता है नहीं। यहाँ पे देखिए लिखा है कभी नहीं, है ना, देखिए कभी लिखा हुआ है, नहीं लिखा हुआ है, है ना, मतलब यही है कि नेवर का मतलब ही हिंदी में होता है कभी नहीं, ठीक है। तो अगर नॉट लिखा हुआ है सेंटेंस में तो हम नॉट लगा देंगे, लेकिन अगर नेवर लिखा हुआ है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे नेवर लिखेंगे, ठीक है। तो will never उसके बाद हेल्पिंग वर्ब का दूसरा पार्ट क्या हो गया, बी, will never be. उसके बाद आपको क्या करना है, मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाना है। तो मेन वर्ब क्या है, हर्ट, और हर्ट का थर्ड फॉर्म भी क्या होता है, हर्ट ही होता है, ठीक है। इसके मतलब जो हर्ट है ना, इसके तीनों फॉर्म सेम होते हैं, ठीक। तो you will never be hurt. अब देखिए उसके बाद बाई लगा के आप सब्जेक्ट लगाना है, तो बाई लगा के सब्जेक्ट देखिए आई है, और आई के लिए क्या करते हैं, जो ऑब्जेक्ट होता है इसका ऑब्जेक्टिव फॉर्म लिखेंगे तो क्या लिख जाएगा, मी लिखेंगे, ठीक है। यानी मेरे द्वारा आपको कभी चोट नहीं पहुंचाई जाएगी या दुख नहीं पहुंचाया जाएगा। I hope पहला सेंटेंस आप, सेंटेंस आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। चलिए दूसरा सेंटेंस बनाते हैं। क्या लिखा हुआ है कि we shall not tolerate this injustice, हम इस अन्याय को बर्दाश्त नहीं करेंगे या तो नहीं सहेंगे, है ना, दोनों मतलब सेम ही होता है, ठीक है। अब चलिए इसमें देखते हैं हमारा क्या है, हमारा ऑब्जेक्ट क्या है, ऑब्जेक्ट क्या है, दिस इनजस्टिस, ठीक है। तो सबसे पहले हम लिख देंगे दिस इनजस्टिस। अब इसके साथ हम क्या करेंगे, हेल्पिंग में लगाएंगे, विल भी लगाएंगे। तो हम यहाँ पे लिख दिया विल, और बी लगाने के पहले हम क्या बोला था मैंने आपको, नॉट लगाना है, ठीक है। तो विल नॉट बी. अब उसके बाद मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो मेन वर्ब यहाँ पे क्या है, टॉलरेट, और टॉलरेट का थर्ड फॉर्म क्या होता है, टॉलरेटेड, ठीक है। ईडी आपको जोड़ना है तो थर्ड फॉर्म बन जाएगा। तो this injustice will not be tolerated. अब आपके सेंटेंस में देखिए सब्जेक्ट क्या है यहाँ पे, वी। तो आप क्या करेंगे, वी का ऑब्जेक्टिव फॉर्म लगाएंगे, बाई लगा दीजिए, उसके बी का ऑब्जेक्टिव फॉर्म क्या हो जाएगा, अस। आई होप ये सेंटेंस भी आपको क्लियर हो गया होगा। इसका हिंदी मतलब ये हो गया कि जो ये अन्याय है हमारे द्वारा बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, ठीक। चलिए थर्ड सेंटेंस बनाते हैं। क्या लिखा हुआ है कि you will never understand your father, आप अपने पिता को कभी नहीं समझ पाएंगे। देखिए माँ बाप हम लोगों के लिए कितना सेक्रीफाइस करते हैं, लेकिन हम कभी-कभी उनकी भावनाओं को समझ नहीं पाते हैं, ठीक है। वही सेंटेंस लिखा हुआ है। इसका जब हम लोग बनाएंगे passive voice, तो देखिए यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्या है, योर फादर, ठीक है। तो हम पहले लिखेंगे योर फादर, उसके बाद आप क्या करेंगे, हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे इसके अकॉर्डिंग। सभी में आप विल बी ही यूज कर लीजिए, है ना, योर, क्योंकि आई और वी आपको ध्यान रखना है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देखिए नेवर आया हुआ है, नॉट नहीं आया, इसलिए हम क्या करेंगे, विल नेवर, उसके बाद बी लिख देंगे, है ना। दोनों हेल्पिंग वर्ब के दोनों पार्ट के बीच में हम लोग नेवर लिखेंगे, नॉट आया होता तो नॉट लिखते। तो your father will never be. अब क्या है देखिए मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो मेन वर्ब क्या है, अंडरस्टैंड, अंडरस्टैंड का थर्ड फॉर्म क्या होता है, अंडरस्टूड, ठीक है। सेकंड और थर्ड दोनों फॉर्म अंडरस्टूड होते हैं, ठीक। तो your father will never be understood. अब देखिए आपका जो भी सब्जेक्ट होगा, बाई लगा के आप सब्जेक्ट लगाएंगे, तो हमने लिखा यहाँ पे बाई, और यू का ऑब्जेक्टिव फॉर्म भी यू ही होता है, ठीक है। तो ये आपका सेंटेंस बन गया कि आपके द्वारा आपके, आपके पिता को नहीं समझा जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस बनाते हैं। क्या लिखा हुआ है कि Sarthak will not be demolish the entire building, Sarthak पूरी इमारत को नहीं गिराएगा, ठीक। इमारत आप जानते हैं ना, बिल्डिंग को ही इमारत बोलते हैं हिंदी में। चलिए इस सेंटेंस को बनाते हैं। तो सबसे पहले हमको क्या करना है, लिखना है ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या है, द इंटायर बिल्डिंग, ठीक है। ये आपका ऑब्जेक्ट हो गया, इसको हम सबसे पहले लिख देंगे द इंटायर, उसके बाद बिल्डिंग।
ठीक है। उसके बाद आप क्या लगाएंगे यहाँ पे, will be लगाएंगे, इस वजह से विल। अब यहाँ पे नॉट लिखा हुआ है तो will not be, ठीक है। ये आप ध्यान रखिएगा, ये कभी कभी क्या होता है फ्लो फ्लो में कभी ऐसा भी कर सकते हैं कि will be not लगाएं, बट नहीं करना, आपको ध्यान रखिए। मैंने आपको क्या बताया कि दोनों पार्ट के आपको बीच में लगाना है जब आपकी हेल्पिंग वर्ब दो पार्ट में हो। तो the entire building will not be, अब यहाँ पे सब क्या है आपका मेन वर्ब डिमोलिश्ड, डिमोलिश का थर्ड फॉर्म क्या होता है, डिमोलिश्ड, ठीक है। यहाँ पे भी आपको क्या करना है, आपको जोड़ना है ईडी। उसके बाद आप देखिए और कुछ है नहीं, आपके सब्जेक्ट जो आपका बच्चा सार्थक, तो आप लिखेंगे बाई, उसके बाद सार्थक, ठीक है, नाम लिख देंगे जो जिसने जिसको बिल्डिंग गिराना हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे सेंटेंस क्या बन गया कि the entire building will not be demolished by Sarthak, यानी जो पूरी इमारत है सार्थक के द्वारा नहीं गिराई जाएगी, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोगों ने इतने सेंटेंस देखे, अभी और आगे सेंटेंस देखेंगे। तो चलिए दोस्तों अब इन सेंटेंसेस को हम बनाते हैं, लेकिन इन सेंटेंस को बनाने के पहले आपके स्क्रीन पे दिख रहे होंगे एक दो क्वेश्चन, इन क्वेश्चन को आप लोग खुद ट्राई करिए और कमेंट में इसको आंसर करिए। अगर आपका क्वेश्चन गलत भी होता है तो आपको कमेंट में इसका आंसर मिल जाएगा, ठीक है, बट आप लोग कोशिश करिए तभी आपसे चीज़ें बन पाएंगी। तो चलिए अब इन सेंटेंस को बनाते हैं। क्या लिखा हुआ फिफ्थ नंबर सेंटेंस कि we shall never forget those happy days, हम उन खुशी के दिनों को कभी नहीं भूल पाएंगे, ठीक है। मतलब ऐसे होता है ना कि जब आपके जीवन में कुछ बहुत अच्छे पल होते हैं उनको आप कभी नहीं भूल पाते, ठीक। चलिए इसको बनाएंगे तो सबसे पहले देखेंगे हमारे सेंटेंस में जो भी ऑब्जेक्ट होगा जो कि क्या है, those happy days, ठीक है। तो हम यहाँ पे पहले लिख देंगे those happy days. उसके बाद देखिए आई और वी तो यहाँ आ नहीं रहा, इस वजह से यहाँ पे भी क्या यूज होगा, will be use होगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे विल। अब चूंकि यहाँ पे सेंटेंस में नेवर आया है इस वजह से will never be, ठीक है। अब क्या देखिए फॉरगेट है और फॉरगेट का आपको थर्ड फॉर्म लिखना है, क्या होता है फॉरगॉटन। तो यहाँ पे लिखेंगे हम F O R G O double T E N. उसके बाद आपके सेंटेंस में क्या बचा, आपका जो सब्जेक्ट है वी, और वी के लिए हम क्या यूज करेंगे, इसका ऑब्जेक्टिव फॉर्म तो क्या हो जाएगा अस, ठीक है। तो यहाँ पे सेंटेंस क्या बन गया कि those happy days will never be forgotten by us, यानी वो खुशी के दिन हमारे द्वारा कभी नहीं भूले जाएंगे, ठीक है। चलिए अब इस सेंटेंस को बनाते हैं। क्या लिखा है six number, Sanu will not invite Jack to the party, Sanu Jack को पार्टी में नहीं बुलाएगा, ठीक है। ऑब्जेक्ट देखते हैं तो ऑब्जेक्ट क्या है हमारे सेंटेंस में, जैक, ठीक है। किसे नहीं बुलाने की बात हो रही है, जैक को, तो ये हो जाएगा हमारा ऑब्जेक्ट। तो हम लिखेंगे यहाँ पे जैक, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे तो क्या हो जाएगा विल। उसके बाद देखिए यहाँ पे नॉट आया है, इस वजह से हम यहाँ पे नॉट लगाएंगे, जैक will not, उसके बाद बी लगाएंगे क्योंकि दूसरा पार्ट लगाना है, will be के बीच में नॉट लग जाएगा तो क्या विल बन जाएगा, will not be. तो जैक will not be. अब क्या करने की बात हो रही है, मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाएंगे तो क्या इनवाइट, और इनवाइट का सेकेंड फॉर्म या थर्ड फॉर्म क्या होता है, इनवाइटेड, ठीक है। सेकेंड और थर्ड दोनों फॉर्म क्या होता है, इनवाइटेड, ठीक है। तो यहाँ पे सेंटेंस क्या बन गया कि Jack will not be invited. अब ये पे जो अदर वर्ड ये बचा हुआ है टू the party, इसको लिख देंगे, उसके बाद अब आप देखिए हमारे सब्जेक्ट देखेंगे क्या लिखा है, सानू, तो हम बाई लगाएंगे सबसे पहले, उसके बाद सब्जेक्ट लिख देंगे, क्या हो जाएगा, सानू हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या सेंटेंस बन गया कि सानू के द्वारा जैक को पार्टी में नहीं बुलाया जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सेंटेंस क्या लिखा हुआ है कि they will never open their mouth, वे कभी मुंह नहीं खोलेंगे। ठीक है, कोई ऐसी राज की बात है जिसको बोलने के लिए वो मुंह नहीं खोलेंगे। ठीक है, उसको इतना विश्वास है। चलिए इस सेंटेंस को बनाएंगे passive voice. सबसे पहले देखेंगे क्या खोलने की बात हो रही है, देयर माउथ, तो ये इसका हो जाएगा ऑब्जेक्ट, तो यहाँ लिख देंगे देयर माउथ, उसके बाद विल, है ना, हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे विल का पहला पार्ट will be का, उसके बाद नेवर आया है देखिए, तो नेवर हम लिख देंगे, उसके बाद हम लिख देंगे बी, तो their mouth will never be. अब देखिए ओपन लिखा है, है ना, ये वर्ब हो गई ओपन, तो ओपन का थर्ड फॉर्म लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, ओपेंड, ईडी जोड़ दीजिए। ठीक है, तो their mouth will never be opened. अब देखिए अब हमारे सेंटेंस में सब्जेक्ट बचा जो दे है, दे का हम लिखेंगे ऑब्जेक्टिव फॉर्म, तो क्या हो जाएगा, देम। ठीक है, इसका मतलब हिंदी में ये हो गया कि उनके द्वारा, है ना, कभी मुंह नहीं खोला जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट सेंटेंस और लास्ट हमारे इस वीडियो का क्या है कि my father will not pay my school fees, मेरे पिताजी मेरे स्कूल की फीस आ, नहीं देंगे या तो नहीं जमा करेंगे। ठीक है, इस सेंटेंस को बनाते हैं। देखिए सबसे पहले हम देखेंगे ऑब्जेक्ट क्या है, माई स्कूल फीस। देखिए यहाँ पे फीस भी लिख सकते हैं आप, फी भी लिख सकते हैं, एस ना भी लगाएंगे तब भी आप सही माना जाएगा। देखिए फीस क्या होता है, फी का प्लूरल होता है, और अधिकतर ये होता है कि अगर आपकी एक से ज़्यादा फीस होती है, अभी स्कूल में होती है तो जैसे आपकी क्वार्टरली एग्जाम की फ़ी हो गई, साथ में आपको जो ट्यूशन फ़ी लगती है वो सबको मिला के अगर होगा तो फीस लिख दिए, एक से ज़्यादा जब फीस की बात होती है। लेकिन अगर कोई सिंगल फ़ी कहीं सबमिट करना होता है तो वहाँ पे फ़ी बस आप यूज करते तो भी आपका सही माना जाता। ठीक है, तो इसको हम लगाते हैं, ये हमारा ऑब्जेक्ट है जो माई स्कूल फी। ठीक, उसके बाद आप लगाएंगे, अब चूंकि ये भी आई और वी में तो आता नहीं है इसलिए क्या लगाएंगे, विल लगाएंगे, तो विल, अब नॉट आया देखिए इस वजह से नॉट लगा देंगे, विल नॉट बी हो जाएगा। ठीक है, तो my school fee will not be pay, pay का थर्ड फॉर्म क्या होता है, पेड होता है, लेकिन स्पेलिंग आप ध्यान रखिएगा पी ए आई डी होती है, ना कि पी ए वाई ई डी होता है। ठीक है, क्योंकि प्रोनाउंसिएशन तो सेम ही होता है। तो my school fee will not be paid, अब देखिए ये आपका सब्जेक्ट हो गया माई फादर, इसलिए हम बाई लगा के सब्जेक्ट लिख देंगे माई फादर। ठीक है, तो यहाँ पे सेंटेंस क्या बन गया कि my school fees will not be paid by my father, यानी मेरे स्कूल की फीस मेरे पिता जी के द्वारा नहीं दी जाएगी। ठीक है, तो आई होप इस वीडियो में जो भी मैंने आपको सेंटेंस बताए हैं आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर समझ में आए हों तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए जिनको passive voice सीखना है। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। भगवान आपका दिन शुभ रखे।